हलो बच्चो हमारा आज का सवाल है स्थिती पर निर्वर बल एफ बराबर 7 माइनस 2X प्लस का 3X स्क्वायर न्यूटन 2KG द्रब्यमान की एक छोटी वस्तू पर कार्य करता है तथा इसे X बराबर 0 से X बराबर 5 तक विस्थापित करता है किया गया कार्य जूल में है 4 अप्शन हमें दिये गए देखिया हमें पता है किया गया कार्य W बराबर होता है FDX हमें बर्क बल F बराबर कितना दिया है 7-2X प्लस का 3X स्क्वायर और हमने विस्थापन माना DX है अब हमें कुल बल निकालना है X बराबर 0 से लेके X बराबर 5 मीटर तक कुल कार्य निकालना है तो W बराबर हमारा कितना हो जाएगा इसको हम इंटिग्रेट या समाकलन कर सकते हैं तो बचेगा कितना 7 गुणा X हो जाएगा माइनस 2 गुणा X स्क्वायर बटा 2 आएगा प्लस 3 गुणा X क्यूब बटा 3 आएगा और लिमिट कितनी है X बराबर 0 से लेके 5 तक है 3 से 3 कट गया 2 से 2 कट गया तो किया गया कारण नटिग्रेट W बराबर कितना होगा लिमिट हम रख सकते हैं 7 गुणा 5 माइनस 5 का स्क्वायर प्लस 5 का Q माइनस लोऄर लिमिट कितनी होगी क्यूदकि सब में X है इसलिए लोऄर लिमिट क्या आएगी पूरी की पूरी जीरो आएगी तो W बराबर हो गया आपका 35 माइनस का 25 प्लस का 125 तो ये कितना आगया W बराबर आगया 135 हमारा कौन सा ओप्शन सही होगा हमारा D ओप्शन सही होगा आशा है आपको solution पसंद आया होगा धन्यवाद अजै दखी ओपको